Hello everyone and this is Kashish Khan back to a new topic of mathematics तो आज का जो हमारा topic है वो कौन से chapter से है? Trigonometric ratios से Trigonometric ratios के exercise 3.3 question number 10 यह हमारा question है ठीक है? तो हम इस question को solve करने जा रहे हैं तो इस question क्या है पहले इसको देख लेतने हैं हमारा जो question है इसमें हम लोग को prove एक equation दिया गया है और इसको prove करने है ठीक है? question is very long, okay? so it will take very much time to read okay so first of all यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं हमारे जो first part है first part को पहले देखते हैं क्या है? 3 pi by 2, 2 pi, 3 pi by 2 and 2 pi यहाँ पर 3 pi by 2, 2 pi, 3 pi by 2 and 2 pi यहाँ पर यह दिया गया है अब हम लोग को पता है कि हमारे first part होता है, उसका ज्यादा कोई work नहीं होता है उसका बस थोड़ा सा ही work होता है क्या होता है कि हमारे t- ratios को quadrant में बताना रहता है कि वो किस quadrant में लाई कर रहे है ठीके? तो चलिए हम अपना quadrant भी बना लेते हैं यहां पे हमारा क्वाडराइं बन राहिए, this is first, second, third and fourth. First is our pi by 2, second this pi, this is 3pi by 2 and this is here let me make the dot and this is 2pi. okay two pi means 360 degree pi means 180 degree and this 90 and this is 270 degree okay now let us come here back three pi by 2 यहाँ पे three pi by two दिया है तो यहाँ पे हम देख सकते है three pi by two fourth quadrant में लाई कर रहा है exactly अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि plus x मतलब कि three pi by two में कुछ add हो रहा है कुछ extra बढ़ जा रहा है तो जब हम three pi by two में add कुछ करते हैं तो यहाँ पे रुख जा रहा है कुछ add हो गया first quadrant में आ गया first quadrant में आ गया यहां पर क्या है यहां पर कॉस है ठीक है जैसा कि हम जाना दें कि फॉस्ट कॉर्डर गुर्र में हमारे सारे टी रेशो सफ़ुटिव रहते हैं यह negative ने होते हैं ठीक है तो यह हमारे जो कॉस है यह पॉजिटिव भी रहेगा हां जैसा कि फॉस्ट कोड़न में लाइक कर रहे हैं अब यहां पर देख रहे हैं थ्री पाइबाइट टू अब हम लोगों ने इस चैप्टर में यह भी पढ़ा था कंजर्वेज कंवर्जन के बारे में कंवर्जन में क्या होता है जैसे कि मैं कुछ ती रेशुज लिख रही हूँ साइन कॉस टैन कॉट सेक कॉस एक अगर यह साइन है तो इसका कंवर्जन होगा ते कॉस हो जाएगा टैन तो कॉट सेक तो कॉस एक लेकिन कब होगा कब होगा जब हमारा यह 5x2 के फॉर्म में दिया रहे है लेकिन यह भी एक बात है लेकिन आप लोग सुचते होगे यहाँ पे तो 3x2 दिया है पाई बाई बाई टू तो नहीं है इससे कोई मैटर नहीं करता है अगर वो 4x2 हो या 5x2 हो या 3x2 हो यह मैटर नहीं करता है यह यह matter करता है, pi by 2 होना चाहिए, यह नहीं होना चाहिए कि pi by 3 हो जाए, pi by 4 हो जाए, नहीं, pi by 2 होना चाहिए, बहले सो उसके आगे कुछ भी लग जाए, 3 लग जाए, 4 हो जाए, 5 हो जाए, तो इतना हमें समझना है, तो हम लोगों ने क्या सीखा कि यहाँ पर cos है तो cos का conversion होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? sign हो जाएगा ठीक है? sign और यह हमारा x as it is यहाँ पर आ जाएगा negative mark नहीं होगा क्यों नहीं होगा? क्योंकि यह first quadrant में लाइक कर रहा है ठीक है? अब move करते हैं next step cos 2pi plus x 2pi ठीक है? यहाँ पर लिख देते हैं third and this is fourth this was 2pi okay so what is 2pi plus x? 2pi ठीक है? यहाँ पर लाइक कर रहा है अब देखते हैं plus x इसमें कुछ add हो जा रहा है कुछ add हो जा रहा है ठीक है? कुछ आगे बढ़ जा रहा है तो cos cos तो positive ही रहेगा क्यों positive ही रहेगा? क्योंकि इसमें सारे positive 2pi का मतलब 360 degree हाँ एक one revolution complete हो रहा है एक one revolution complete हो रहा है यहाँ पर जब इसमें कुछ add हो जाएगा तो हमारे first quadrant में हमने पढ़ा है कि सारे t ratios positive ही रहते हैं तो यह हमारा cos xy ऐसे लिखेंगे यहाँ पर conversion नहीं होगा क्यों नहीं होगा? क्योंकि pi by 2 नहीं दिया है अब यह हमारा under bracket as it is लगा देंगे अब यहाँ पर cot ठीके? अभी हम cot नहीं लिखेंगे क्यों नहीं लिखेंगे? हो रहा है? थ्री pi by 2 फ्री pi by 2 यहाँ पर अब इसमें से खुछ decrease हो रहा है क्या हो रहा है? कुछ मा्इनस हो जाए, ट्री we Play by 2 में तो कम होगा तो यह इसमें आ जाएगा फोर्थ क्वार्डरिन में 3ppY by 2 minus x, यह यहाँ पर आजागा fourth quadrant में, अब हमें पता है कि cot और tan fourth quadrant में cot और tan ऐसे t ratios हैं, जो हमेशा positive रहते हैं, और सब t ratios negative हो जाते हैं तो हमारे यह जो cot है वो conversion इसका होगा तो यह tan हो जाएगा, ठीक है यह tan हो जाएगा, और positive ऐसे रहेगा, और यह हमारा x as it is will come, okay so this plus, okay now cot, 2 pi plus x 2 pi, यहाँ पर हो रहा है a complete revolution, means 360 degree यहाँ पर हो रहा है, फिर इसमें कुछ add हो जा रहा है, यहाँ पर आ गया first quadrant में, cot हमें पता है, first quadrant में सारे positive होते हैं, t ratios, तो यह भी cot as it is will write अब हमारा जो question है मतलब की 90% complete हो चुका है अब यहाँ पर हम लोग चाहें, देखे, sin x और cos x, यहाँ पर हम लोग sin x और cos x को change नहीं कर सकते हैं तो हम लोग इसको ऐसे लिख देंगे, sin x plus and cos x okay, and under bracket 10 x, अब इसको क्या करें, हमें तो अपना equal 1 लाना है, मतलब की lh is equal to rh is proof करना है हम लोगों को, तो यह 10 x को क्या करें कि मतलब कुछ changes आया हमारा 1 आ जाए, तो 10 को हम लोग लिख सकते हैं, sin x by cos x okay, sin x by cos x plus, cot को क्या लिख सकते हैं 10 का बोजिट, cos x by sin x अब हमारा question और भी easy हो गया है अब sin x cos x अब यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं cos x and sin x जैसे कि fraction, अब addition of fraction करते थे हम लोग, तो वहाँ पे numbers दिये गए रहते थे थे, उसके lc हम निकालते थे, लेकिन यहाँ पे हमारा t ratios दिया गया, इसका lc हम निकालना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं cos x under bracket and into sin x, ओके ऐसे लिख सकते हैं, अब cos, one time में cos into 1 होता है cos x, तो यह sin into sin हो जाएगा, sin square sin square x plus as it is, now sin x sin x, तो यहाँ पे sin x into 1 मतलब sin x ही होता है, और cos into cos that will be cos square x, ओके अब यहाँ पे देखें आप लोग कि यहाँ पे कोई symbol नहीं है हमारा बस under bracket दिया गया है यहाँ पे कोई symbol नहीं है, सिफ under bracket दिया गया है, इसका मतलब है यहाँ पे multiplication हुआ है, लेकिन symbol नहीं दिया है तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों same है, same है तो cancel भी कर सकते हैं, ठीक है, हमारा क्या बज़ गया, sin square x plus cos square x, इतना बज़ गया, अब क्या करें, कि 1 आ जाए, अब भी problem है, तो हम लोगों ने ये भी पढ़ा है, कि sin square x plus cos square x, equals 1 होता है, ये formula हम लोगों ने पढ़ा है, equals 1 होता है, मतलब कि हमारा RHS प्रूव हो चुका है, LHS equals to RHS प्रूव हो चुका है, and now our question number, this is salt.